भारत में योग गुरु बाबा रामदेव के पंतजलि प्रोडक्ट्स और दवाएं काफ़ी मात्रा में इस्तेमाल किए जाते हैं। लोगों की सेहत से जुड़ी तमाम औषधियां पंतजलि में मौजूद हैं। ऐसे में कोरोना महामारी के प्रकोप के बीच भी लोगों की निगाहें पंतजलि पर टिकी हैं। देश भर में पंतजलि के दो सौ पिचासी मेगा स्टोर और सैकड़ों दुकानें लोगों को उनकी सेहत से जुड़ी दवाएं और अन्य नेचुरल प्रोडक्ट्स पहुंचा रहे हैं। इतना ही नहीं, इन दवाओं को घर बैठे मंगवाने का भी पूरा इंतजाम अब योग गुरु बाबा रामदेव ने कर दिया है। जी हां, अब आप पंतजलि के आर्डर मी ऐप को डाउनलोड कर पंतजलि के किसी भी प्रोडक्ट या दवा को घर बैठे ऑनलाइन मंगवा सकते हैं। पंतजलि का online order me app play store से फ्री डाउनलोड किया जा सकता है। यह एक ऑनलाइन ई कॉमर्स पोर्टल है जहां आप फ्लिपकार्ट, अमेज़न, डी मार्ट या वालमार्ट की तरह पंतजलि प्रोडक्ट को ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। इस ऐप से शॉपिंग करने पर आपको पंतजलि प्रोडक्ट्स पर पाँच प्रतिशत जबकि दवाओं पर दस प्रतिशत तक की छूट दी जाएगी। ये बात हम नहीं, खुद बाबा रामदेव ने इस मेक इन इंडिया ऐप के बारे में जानकारी देते हुए बताया है।
इस समय इस पेंडेमिक में जो लोग लॉकडाउन के कारण से या वहाँ कर्फ्यू लगा हुआ है, पूरा परिवार कोरोना संक्रमित है अथवा दूर दराज के क्षेत्र हैं, पंतजलि की मेडिसिन्स की शॉर्टेज है, किसी भी कारण से जो घर बैठे पंतजलि का सामान मंगाना चाहते हैं, और हमने लक्ष्य तय किया है कि भारत में अमेज़न और फ्लिपकार्ट से भी बड़ा एक तंत्र खड़ा हो ऑर्डर मी का, और उसके साथ स्वदेशी समृद्धि का एक बहुत बड़ा अभियान, और इससे एक आत्मनिर्भर भारत का हम निर्माण कर सकें। और इसमें तीन बातें मैं एक साथ पहले बता देता हूं। ऑर्डर मी, उसके साथ स्वदेशी समृद्धि कार्ड, और स्वदेशी समृद्धि में पहले पंतजलि के प्रोडक्ट के ऊपर पाँच प्रतिशत की छूट थी, दवाओं के ऊपर अब दस प्रतिशत की छूट हो गई है।
दोस्तों, ये तो थी पंतजलि के आर्डर मी ऐप के बारे में कुछ जानकारी। पर क्या आप जानते हैं कि योग गुरु बाबा रामदेव के इस मेक इन इंडिया कॉन्सेप्ट से आपकी सेहत के साथ ही देश की आर्थिक सेहत भी सुधरेगी। कोरोना महामारी के फैलते प्रकोप के बीच देश में डिजिटलाइजेशन को भी काफी बढ़ावा मिला है। सोशल डिस्टेंसिंग व कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने डिजिटल इंडिया की शुरुआत की है। ऑनलाइन शॉपिंग की बात करें तो इसका भी क्रेज दो हज़ार बीस में लगे लॉकडाउन के बाद काफी बढ़ता नजर आया है। इंटरनेट पर मौजूद आंकड़ों की माने तो उपभोक्ताओं ने दो हज़ार बीस में यू एस रिटेलर्स के साथ आठ सौ इकसठ दशमलव बारह बिलियन डॉलर ऑनलाइन खर्च किया। ऑनलाइन खरीदारी की बात करें तो दो हज़ार बीस में बिक्री ग्राफ इक्कीस दशमलव तीन प्रतिशत रहा। ऑनलाइन शॉपिंग ऐप्स के रेवेन्यू की बात करें तो फ्लिपकार्ट प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का दो हज़ार बीस का रेवेन्यू तीन सौ छियालीस मिलियन इंडियन रुपी रहा। वहीं अमेज़न ऑनलाइन शॉपिंग कंपनी का रेवेन्यू अड़तीस प्रतिशत से बढ़कर चौरासी प्रतिशत के उछाल पर रहा।
दो हज़ार बीस वर्ष में अमेज़न ने नेट प्रॉफिट में सौ बिलियन डॉलर की बढ़ोतरी देखी गई। ऐसे में पंतजलि के ऑर्डर मी शॉपिंग एप को देश में पैर पसार चुके इन विदेशी ऐप के बीच उतारा गया है। देश को आत्मनिर्भर बनाने के इस अभियान में विदेशी कंपनियों की बढ़ती कमाई के ग्राफ को कम करने के लिए पंतजलि की ये एक बेहतर पहल साबित हो सकती है, ताकि देश के पैसे को देश की जनता के बीच ही रखा जा सके। तो दोस्तों, क्या आपको लगता है कि पंतजलि के इस कॉन्सेप्ट से पी एम मोदी के मेक इन इंडिया को बढ़ावा मिलेगा? हमें कमेंट करके जरूर बताएं और भविष्य में इसी तरह की जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें।